हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करती हूँ कि आप सब लोग ठीक होंगे। तो आज हम बनाएंगे मीठे मीठे गुड़ के शुक्र शक्कर पारे। तो इसके लिए सबसे पहले हम एक कटोरी मैदा लेकर उसको छान लेंगे अच्छे से और उसमें दो चुटकी सोडा, मीठा सोडा डाल देंगे। मीठा सोडा नहीं हो तो बेकिंग सोडा भी डाल सकते हैं। इसको हम मिला लेंगे और एक कटोरी मतलब कि आधा कप घी लेकर हम इसमें मिलाकर अच्छे से मिलाते हुए गूंथ लेंगे, मिक्स कर लेंगे इस मिश्रण को। देखिए हमारा ये इस तरह से एक लड्डू बनकर बिना पानी के तैयार हो चुका है। इस तरह से हमने देख लिया है। तब हम इसमें गुनगुना पानी लेकर इसको थोड़ा थोड़ा कर डालते हुए मिलाकर इसका एक डो तैयार कर लेंगे। पानी हमारा दोस्तों ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, इतना होना चाहिए कि हम हाथ से अच्छे से उसको गूंथ सकें। दो बड़ा चम्मच हमने सूजी लेकर इसमें डाल दिया। मैं डालना भूल गई थी तो कोई बात नहीं, अभी मैंने डाल दिया उसको अच्छे से लाते हुए। देखिए दो हम डो हमने तैयार कर लिया। अब हम इसको ढककर रख देंगे एक साइड। तब इसको चाशनी बनाने के लिए हम चूल्हे पर एक कढ़ाई गरम कर लेंगे। तो कढ़ाई हमने रख दी है, उसमें आधा कटोरी पानी डाल दिया और गैस को हम ऑन कर देते हैं। उस 250 ग्राम गुड़ लेकर हम इसको अच्छे से छोटे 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 टुकड़ों में काट लिया है। आप चाहें तो उसको कद्दूकस कर सकते हैं। मैंने इसको कूट कर छोटे छोटे टुकड़े कर लिए। तो देखिए हमें चाशनी पक्का तैयार हो, हम इसको चेक कर लेते हैं। तो हमने चेक कर लिया, एक तार की चाशनी बनने लगी है। हम चूल्हे को बंद कर लेंगे। अब हम देख रहे हैं हमारा डो बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। इसको हम थोड़ा सा और मैश कर लेंगे और चार पेड़े बना लेंगे बड़े-बड़े। इनको हम देखिए एक सेंटीमीटर मोटे आकार में बेल कर तैयार कर लेते हैं। और तो एक सेंटीमीटर ही मोटा है, ज़्यादा मोटा और ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए ये, क्योंकि इनको जब हम सेकेंगे तो फूल कर मोटे हो जाएंगे। इनको हम कटर से काट कर लंबे लंबे आप मन चाहे आकार में स्नैक काट कर तैयार कर लेंगे। तो हमने सारे के सारे बेल कर तैयार कर लिए हैं। तो तेल गरम करके हमने इनको धीमी आंच पे, धीमी होना चाहिए क्योंकि धीमी आंच पे हमारे जो स्नैक्स है अच्छे से सिकेंगे। तो देखिए हम चलाते हुए इसको अच्छे से सेक रहे हैं और हमारा तेल भी अच्छा गर्म हो गया, ज़्यादा गर्म नहीं था और धीमी आंच पे ही हम इसको सेकेंगे। तो हमारे ये खस्ते जो है ना सिक कर तैयार हो गए हैं। देखिए कितने मोटे हो गए सिकने के बाद। दोस्तों अगर एक बार बनाकर खाएंगे ये गुड़ के स्नैक्स मीठे तो आप बार-बार बनाएंगे, एक बार ज़रूर बनाकर देखिए। तो हम इसको एक प्लेट में निकाल के रख लेते हैं और बाकी के बचे हुए स्नैक्स भी हम इसी तरह से सभी तल लेंगे। तो मीडियम को मीडियम ही फ्लेम रखेंगे। तो हमने तल के निकाल लिए। अब जो हमने चाशनी बनाई थी उसको थोड़ा दो मिनट के लिए गर्म होने के लिए रख दिया था। अब सारे के सारे स्नैक्स हम इसमें डुबोएंगे अच्छे से चलाते हुए। दोस्तों, मेरे वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। हमारे अच्छे से दो मिनट हो चुके हैं। सारे खस्तों को हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो लीजिए, हमारे तैयार हो गए हैं मीठे मीठे करारे खस्ते। आप ज़रूर बनाइए और सभी लोगों को खिलाइए, क्योंकि ये खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं। तो वीडियो देखने के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए, मैं तोड़ के भी दिखा देती हूँ कितने अच्छे से टूट के तैयार हो गए हैं। धन्यवाद।